Audio Jungle. Audio Jungle.
Vindhya क्षेत्र के ये पहल bagheli news चैनल में हम कनिष्क तिवारी अपना पंचन का सभी जनन का प्रणाम करी थे। हम एक सीधी में जो एक अफवाह के दौर जारी है कि मेला प्रतिबंध है कि नहीं है, ओके खातिर सीधी के कलेक्टर रविंद्र कुमार चौधरी जी के लगे आए हैं। उनसे पूछब कि आखिर एमा का प्रशासन के दिशा निर्देश है, का प्रशासन तैयारी कर रहा है। सर
देखिए, मेले के संबंध में प्रतिबंधात्मक आदेश हम लोग पहले ही जारी कर चुके हैं और सारी जगहों पे जो हमारे जो एस डी एम्स हैं वो इस चीज़ को लेकर के देख भी रहे हैं, पुलिस भी देख रही है। मेला अमूमन मेले पे प्रतिबंध है, लेकिन जो धार्मिक स्नान के लिए जाते हैं, पवित्र पवित्र स्नान के लिए जाते हैं, तो उस पर कोई ऐसा रोक नहीं है। कोविड अभी गया नहीं है, तो वो इसके एहतियात को देखते हुए कि चूँकि मेले में लोग इकट्ठा होते हैं और ये स्थिति हमारे लिए, हम सब के लिए खतरनाक हो सकती है, तो इसी को एहतियात एहतियाती तौर पे किया गया।
सर जैसे जैसे मेला जो है काफ़ी बड़ा होता है, क्योंकि सोन नदी के घाट में काफ़ी भीड़ जो है एकत्रित होती है, उसको देखरेख के लिए या फिर किसी सरकारी प्रबंधन की व्यवस्था की गई?
हाँ बिल्कुल, इसमें पुलिस की तरफ से भी, प्रशासनिक व्यवस्था भी और स्थानीय निकाय जो है वो भी इसमें व्यवस्था में लगी रहेगी कि व्यवस्थित तौर से हमारा ये यह जो आयोजन सफल हो।
तो सर इसमें लोगों को ये कहना है कि लगातार जो है रैलियां हो रही हैं, आंदोलन हो रहे हैं, भारी भीड़ आ रही है, तो उसमें प्रशासन जो है नज़र नहीं रख रहा है, किंतु ये धार्मिक त्योहारों पर प्रशासन के द्वारा रोक लगाई जा रही है।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। जैसे धार्मिक त्यौहार भी तो मनाए ही गए हैं और एक सीमा तक जहाँ तक इसमें छूट दी जाती है तो वहाँ हम लोग उस उस चीज़ को देखते हैं। और बिल्कुल ही आयोजन एकदम शुरुआती दौर जब था, जब बिल्कुल ही मनाही थी तो तभी, और अब जब कुछ हिदायतों के साथ, कुछ छूट के साथ रहती है आयोजन करने का, तो वो वो हम लोगों ने दी है। और इसमें भी हम लोग ये सुनिश्चित करेंगे कि कहीं अप्रिय स्थिति निर्मित नहीं हो।
सर ये माना जाए कि जैसे यदि घाटों में दुकानें लगाई जा रही हैं, जो इस नियम का आपके जो प्रतिबंध का उल्लंघन करेंगे उनके खिलाफ क्या होगा सर?
वो लोकल स्तर पे जो हमारे अधिकारीगण हैं वो इसमें स्टेप लेंगे, उनको हटाने के लिए उनको कहेंगे कि वो वहाँ से हटें और इस तरह की नौबत नहीं आनी चाहिए, क्योंकि एक साथ हज़ारों की संख्या में यहाँ आते हैं, इकट्ठा होते हैं और पूरा समय, काफ़ी समय वहाँ रुकते हैं। क्योंकि उस समय आपका हर चीज़ है कि यदि नहाना है बाकी चीज़ें, तो इसकी संभावना ज़्यादा बनती है कि यदि यदि कोविड पेशेंट है, कोई कोई इस सब तरह का है जो जो इससे पीड़ित है, तो वो वो स्थिति हमारे लिए ख़राब हो सकती है। तो इसी को एहतियात रखते हुए ये कर रहे हैं।
सर, जनता से क्या अपील करना चाहेंगे इस त्यौहार के लिए?
जनता से यही अपील करना चा, चाहेंगे कि त्यौहार ज़रूर मनाइए और एक बार मेला ना सही, इससे क्या अंतर पड़ता है। और धार्मिक स्नान कर रहे हैं तो उसमें भी जो अपरिचित हैं, जिनके साथ हैं, कहीं शेयर ना करें। और हमारा जो मास्क का है और या सामाजिक दूरी की बात है, ये सब सभी हम लोग करें। और एहतियात जो बताए गए हैं कोविड के समय के, वो हमें करना है। केसेस ज़रूर आजकल कम आ रहे हैं, लेकिन ये।